दानह में लापता हुई सड़क, हादसों को दावत। सिलवासा के डोकमरडी में गड्ढे में सड़क है या फिर सड़क में गड्ढे, ये पता भी नहीं चल रहा है। इनमें कुछ तो डेंजर जोन के रूप में मुंह खोले खड़ी है। हालत ऐसी है कि सड़कों पर कभी सीवरेज का पानी जमा रहता है तो कभी बारिश का। ऐसे में इन गड्ढों वाली सड़कों की हालत ऐसी बन चुकी है कि सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी। लाखों खर्च कर बनाए इन सड़कों की दशा और दुर्दशा को देखने वाला कोई नहीं है। दिन के समय में तो फिर भी गनीमत है, पर रात का सफर तो बिल्कुल ही नहीं। करोड़ों खर्च के बाद भी सड़कों की हालत खस्ता है। इसके बाद इस रूट पर हैवी ट्रैफिक डायवर्ट कर दी गई और हैवी वाहनों को काफिला गुजरने लगा। मुख्य सड़कों पर भी गड्ढे हैं। इन पर अगर समय रहते ध्यान नहीं दिया गया तो ये बड़े होते जाएंगे। सड़क पर बने गड्ढे ही हादसों को जन्म देते हैं। जगह जगह सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे हो चुके हैं। बरसात में पानी भरे होने के कारण यहां दुर्घटना की आशंका भी बढ़ गई है। सड़क की इस स्थिति से नागरिक खासे नाराज हैं। ये सड़कें जनता के लिए परेशानी का सबब बनकर आए दिन दुर्घटना को आमंत्रित कर रही हैं। मजबूरी में जनता उन बदहाल सड़कों पर जान जोखिम में डालकर यात्रा करने को मजबूर हो जाती है।